है तो what's up guys, welcome back to another video of Code with YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे हमारे क्विज का इंट्रो पेज, जो कि हमारे ऐप के यूआई का हिस्सा है। वो एक पेज हम आज के इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो आज के इस वीडियो को आप देखते रहिए और हम क्रिएट करेंगे वो हमारा क्विज इंट्रो वाला पेज को। तो चलिए बिना समय गवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि मालूम है कि पिछले काफ़ी दिनों से वीडियोस अपलोड नहीं हो रही थी क्योंकि कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स थी, साथ ही में मैं मेरे घर पर भी नहीं था, इसके कारण जो है वो मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर पाया। और ऑब्वियसली बात है, फेस्टिवल सीजन भी था, दशहरा भी था यार, तो इसलिए मैं बाहर था और घर पर नहीं था, इसके कारण मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर पाया। उसके लिए I am apologise, है ना, मैं अपोलोजाइज करता हूँ, आप मुझे माफ़ कर दो यार। बट फाइनली अब हम बैक ऑन ट्रैक आ चुके हैं और अब हम हमारे ऐप को फुल स्पीड से, बुलेट ट्रेन की स्पीड से ले जाएंगे। तो अब हम हमारे काम को स्टार्ट करते हैं यार। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सा पेज है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो मैं जो है वो जाता हूँ और एक बार आपको लोगों को बता देता हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा क्लियर हो जाए, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं हमने हमारे ऐप पर काम नहीं करा है, तो माइंड में चीज़ों को रिफ़्रेश कराने के लिए भी हमें मैं बताता हूँ कि क्या करना है। तो देखो, हमने अभी तक ये वाला पेज बना लिया है, ये जो आपको दिख रहा है कौन बनेगा करोड़पति वाला, ये जो होम पेज था ये हमने बना लिया है। Then इसके बाद में हमने I think side drawer भी बना लिया था I think, या फिर नहीं बनाया था, साइड ड्रॉवर नहीं बनाया हमने, हमने लॉगिन की स्क्रीन बनाया था। Let me check, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि भाई हमने लास्ट वीडियो में क्या करा था। तो साइन इन प्रोसेस हमने ख़त्म करा था और जी साइड नेविगेशन बार भी हमने बना लिया था एंड होम पेज भी क्रिएट कर लिया था। तो होम पेज हमारा पूरा क्रिएट हो चुका था। अब हमारी बारी आती है ये वाला ऐप पेज बनाने की, जिसमें हम हमारा क्विज़ का नाम बताएंगे। जैसे कि किसी बंदे ने अगर किसी क्विज़ पर क्लिक करा जो कि ओपन है, और जैसे ही वो उस पर क्लिक करेगा तो उसको वो ये वाला पेज दिखाएगा जहाँ पर वो क्विज़ के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन दिखाएगा। क्विज़ का एक इंट्रोडक्शन पेज रहेगा वो, तो वो वाला पेज ये इसको दिखाना चाहिए, ठीक है। तो ये वाला पेज आज के इस वीडियो में बनाएंगे। तो चलिए अब हम काम को स्टार्ट करते हैं और उम्मीद है कि आपको जो वो चीज़ें माइंड में वो रिफ्रेश हो गई होंगी। तो अब हम काम को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जैसा कि आपको दिख ही रहा है, मैंने अपग्रेड कर लिया है मेरा विंडोज़ 11 में। वैसे तो मेरे इसमें विंडो 11 ऑफिशियली आया नहीं था, बट फिर मैंने मुझसे रहा नहीं गया और मैंने इसके इनसाइडर प्रोग्राम में जो है वो रजिस्टर कर लिया एंड इनसाइडर प्रोग्राम में से मुझे ये विंडो का मिल गया। अब जल्दी मुझे मतलब मेरा विंडो जो है वो, मेरा जो लैपटॉप है वो एलिजिबल है विंडो 11 को रन करने के लिए, सारे रिक्वायरमेंट्स मैच कर रही है। बट वो क्या समय के साथ में हर एक किसी के इसमें थोड़े थोड़े डिले से आता है, बट you know programmer को चुल मची रहती है, इसलिए <laughs> मैंने जो है वो इसको इंस्टॉल कर लिया।
कोई बात नहीं। चलो अब हम बढ़ते हैं। हम सबसे पहले यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे। ऑब्वियसली बात है, जैसे आप मंदिर में जाते हैं और सबसे पहले कि पहले सीढ़ी को छूकर और माथे पर प्रणाम करते हैं, उसी तरीके से हम जैसी कोई नई फाइल क्रिएट करते हैं तो हम इस material.dart को इंपोर्ट करते हैं, वो हमने इंपोर्ट कर लिया है। इसके बाद में मैं यहाँ पर क्रिएट करूँगा एक स्टेटलेस विजिट। स्टेटलेस विजिट में क्रिएट क्यों कर रहा हूँ? स्टेटलेस विजिट क्रिएट करने से आपकी मेमोरी कम खपत होती है, आपका ऐप थोड़ा फास्ट चलता है। इस वहीं स्टेटफुल विजिट क्रिएट करने में आपका जो है वो प्रोसेसिंग थोड़ा ज़्यादा लगता है और आपका ऐप थोड़ा सा हैंग करता है। इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बट हाँ, अगर आप ऐप को प्रोडक्शन लेवल में ले जाना चाहते हो तो ये छोटी छोटी बातें ही आपको ध्यान में रखनी पड़ती है जो कि आपके ऐप की परफॉर्मेंस को जो है वो डिफाइन करती है। सो यहाँ पर हम इसका नाम रखेंगे क्विज इंट्रो पेज। तो मैंने इसका नाम रख दिया क्विज इंट्रो। क्विज इंट्रो रखने के बाद में मैं यहाँ पर रिटर्न कराऊंगा, क्या रिटर्न कराऊंगा, स्केफोल्ड। एंड स्केफोल्ड रिटर्न कराने के बाद में अब इसके अंदर अब हम चीज़ों को लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक ऐप बार देना चाहता हूँ और ऐप बार में हम यूज़ करेंगे ऐप बार हमारा widget. And app bar widget use करने के बाद में, और यार मैं सोच रहा हूँ यार गाइस कि मैं एंड्रॉयड स्टूडियो पर वापस से स्विच कर लूँ, क्योंकि कारण ये है कि देखो मैं वीडियो यहाँ पर रिकॉर्ड करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आपको मेरा एक एक वर्डिंग ढंग से दिखे, बट और उसके लिए मुझे जूम भी करना पड़ता है। बट अगर मैं यहाँ पर कुछ लिखना चाहता हूँ ना तो काफ़ी सारे डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाते हैं, क्योंकि ये देखिए जैसे साइड में डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है जिसमें आपको कुछ कोड दिख नहीं रहा है, तो इसके कारण का थोड़ी सी आपको दिक्कत आती होगी। तो आपके लिए जो मैं इसको एंड्रॉयड स्टूडियो में वापस स्विच कर दूंगा, है ना। आप मुझे बताइए मतलब कि क्या मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अगर आपको सूटेबल लग रहा है, क्योंकि मुझे करने में कोई दिक्कत नहीं है यार। मुझे मालूम है कि मैंने क्या कोड लिखा, बट आप लोगों को कोड पूरा दिखता नहीं है। तो अगर आपको अगर प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझको बताइए यार, हम एंड्रॉयड स्टूडियो पर स्विच कर देंगे। और अगर नहीं हो रही है तो हमारा विजुअल स्टूडियो कोड तो चल ही रहा है। आप देखो जैसे मैंने टेक्स्ट लिखा हो उसके सामने इतना बड़ा ये बॉक्स आ गया, मतलब कि फिर ब्लॉक हो जाता है कोड व्यू। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि हम वापस से एंड्रॉयड स्टूडियो पर स्विच कर लें, बट ये आपके ऊपर है, आप मुझे बताइए आपके क्या रिस्पॉन्स है, उसके हिसाब से हम इसको एंड्रॉयड स्टूडियो पे स्विच करेंगे। और अगर आपका रिस्पॉन्स रहता है कि भाई मत करो तो नहीं करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने ऐप बार लगा दिया, इसका मैंने टाइटल दे दिया है quiz app, app KBC quiz app. इसके बाद में मैं यहाँ पर बॉडी प्रॉपर्टी लगाऊंगा। बॉडी प्रॉपर्टी लगाने के बाद में मैं यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर कंटेनर का इस्तेमाल करूँगा। कंटेनर में ऑब्वियसली बात है आपको चाइल्ड देना पड़ेगा, एंड चाइल्ड मैंने यहाँ पर दे दिया, अलाइनमेंट दे दिया गलती से, मुझे यहाँ पर चाइल्ड देना पड़ेगा। एंड चाइल्ड के अंदर मैं सबसे पहले यहाँ पर दूंगा, चाइल्ड के अंदर हम सबसे पहले देते हैं एक कॉलम दे देते हैं, ठीक है। एक मैंने यहाँ पर कॉलम दे दिया क्योंकि यहाँ पर जो सारी चीज़ें हैं जो आपको दिख रही हैं, आपने जो फोटो में देखी थी वो सब एक के बाद एक ही थी, एक इमेज के बाद में एक टेक्स्ट, एक टेक्स्ट के बाद में एक हेडिंग, इस टाइप से चीज़ें थी। इसलिए हम यहाँ पर कॉलम का इस्तेमाल करेंगे। कॉलम के अंदर चिल्ड्रन में सबसे पहले मैं दूंगा यहाँ पर कंटेनर, कंटेनर मैंने यहाँ पर दिया। एंड कंटेनर देने के बाद में कंटेनर में मैं दूंगा चाइल्ड, ठीक है। चाइल्ड के अंदर जो है वो मैं यहाँ पर चाइल्ड के अंदर मैं यहाँ पर दूंगा एक और कॉलम, मैं यहाँ पर देना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर दूंगा एक और कॉलम। और अभी आप देखते जाइए कि मतलब ये सारी इतनी सारी चीज़ें करने से होगा क्या। तो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ एक और कॉलम और इस कॉलम के अंदर मैं दूंगा एक टेक्स्ट और इसका नाम मैं रखूँगा क्विज नेम, ठीक है। क्विज नेम यहाँ पर मैंने दे दिया, जैसे कि आपको दिख रहा है क्विज, ये देखो मुझे ही नहीं दिखता पीछे का कोड, तो फिर इसलिए मैं इसको स्विच करने को बोल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर क्विज का नेम आ जाएगा, जो आपको ऊपर हेडिंग दिख रहा था बड़े अक्षरों में सबसे टॉप पर, वो क्विज का नेम यहाँ पर आएगा, ओके। कुछ अब आपको यहाँ पर अलाइनमेंट करना पड़ेगा, जैसे कि जब सबसे पहले आप ऊपर आएंगे तो आप यहाँ पर इसको कंटेनर को थोड़ी सी पैडिंग दे दो, कंटेनर को थोड़ी सी पैडिंग दे दो। चाइल्ड, अच्छा चाइल्ड के ऊपर आएगा ना, तो चाइल्ड को नीचे ऊपर पैडिंग मैं इसको यार यहाँ पर कर देता हूँ, यहाँ पर रख के, और इसको मैं यहाँ पर कर देता हूँ कर्सर को, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दूंगा भाई पैडिंग, एंड पैडिंग मैं यहाँ पर दूंगा इसको edge insets dot only, and इसको मैं दूंगा बॉटम की, बॉटम में से दे दूंगा हम इसको 40 की। एंड then इसके बाद में जो हमारा कॉलम है इसमें हम देंगे एक क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट। इसका क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट हम स्टार्ट कर देंगे, तो cross axis alignment and cross axis alignment dot start, ठीक है, ये हमने लगा दिया। एंड then इसके बाद में हमारा जो कंटेनर है इसमें हमें इसकी विड्थ देनी पड़ेगी, तो मैं इसकी दे देता हूँ width and width हम इसको फुल दे देंगे जितनी भी हमारे मोबाइल की स्क्रीन होगी। तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे मीडिया क्वेरी का, media query dot of context dot size dot width, ठीक है। ये हमने विड्थ दे दी इसको कम्प्लीटली। अब इसमें हम थोड़ी सी पैडिंग दे देते हैं, तो padding edge insets dot all and 20 के हम यहाँ पर इसको जो है वो पैडिंग दे देते हैं। तो ये जो हमारा ये वाला कॉलम है जिसके अंदर हमारा क्विज नेम है, इसके अंदर हम देंगे cross axis alignment, cross axis alignment dot center, and इसी तरीके से हम मेन एक्सिस अलाइनमेंट भी देंगे, तो main axis alignment and main axis alignment dot center. अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई मुझे इतना सारा कोड कैसे याद हो गया और क्या आपको भी इतना सारा कोड याद रखना है, तो जवाब है बिल्कुल नहीं। और मैंने यहाँ पर रैप को लिख दिया, तो क्रॉस अलाइनमेंट डॉट सेंटर करना था मुझे। सो जवाब है भाई बिल्कुल नहीं, आपको बिल्कुल भी कोड स्टार्ट नहीं रखना, मतलब याद नहीं रखना है, स्टार्ट क्या याद नहीं रखना है। एक्चुअली मैंने ये पहले ही कोड लिख चुका हूँ, एक बार टेस्ट कर चुका हूँ, और यूआई बनाना काफ़ी सिंपल काम है यार, कोई भी कर सकता है आसानी से इतने प्रोजेक्ट करने के बाद। तो इसलिए मैं यहाँ पर यूआई में थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूँ। मैं आपको लॉजिक बिल्ड करना सिखाता हूँ। मेन जो मेरा मोटिव रहता है, यूआई बना तो कोई भी बना सकता है, वो भी मेरे से भी अच्छा यूआई बना सकता है, बट लॉजिक जो है वो बिल्ड करना आपको बाय टाइम आता है और प्रोजेक्ट बाय प्रोजेक्ट आता है। इसलिए यूआई पे मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता और यूआई में हमारा ज़्यादा वक्त ज़ाया ना हो, इसलिए मैं पहले से एक बार यूआई बना लेता हूँ एंड then वो जो कोड रहता है वो मैं आपको समझा देता हूँ यहाँ पर कि भाई इस तरीके से चीज़ें होगी। ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं आपको बता रहा हूँ, है ना, ऐसे ही करता हूँ मैं। वरना अगर मैं आपको यहाँ पर एकदम स्क्रैच से बताने जाऊँगा तो जो 40 मिनट का वीडियो रहेगा वो आपका 1-1.5 घंटे को एक्सटेंड कर जाएगा, और हम नहीं चाहते कि हम हमारा इतना टाइम यूआई बनाने में वेस्ट करें, इसके बजाय मतलब वेस्ट नहीं यूटिलाइज़ करें, इसके बजाय हम कुछ दूसरी जो नई चीज़ें हैं उसको सीखने में हमारा टाइम यूटिलाइज़ करें, वो ज़्यादा अच्छी चीज़ें रहेगी, है ना।
ठीक है। सो टेक्स्ट अलाइन अब हम इसको देंगे, इसको टेक्स्ट अलाइन को हम सेंटर कर देंगे ताकि एकदम हमारा टेक्स्ट एकदम बीच सेंटर में आ जाए। ये करने के बाद में थोड़ा सा स्टाइल मारेंगे भाई, स्टाइल बाबू भैया का स्टाइल मारेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लाएंगे स्टाइल एंड स्टाइल में हम यहाँ पर लगाएंगे सबसे पहले text style widget. Text style widget में मैं यहाँ पर लगाऊंगा सबसे पहले फॉन्ट साइज। अब देखो यहाँ पर इतने सारे डायलॉग बॉक्स आ गए हैं, है ना, इसके कारण थोड़ी सी दिक्कत होती है क्योंकि टेक्स्ट बड़ा है ना यार। अगर टेक्स्ट मैं यहाँ पर छोटा करके रखूँ तो ये इतना दिक्कत नहीं देंगे, बट उसमें प्रॉब्लम क्या हो जाएगी कि आप लोगों को बराबर से कोड नहीं दिखेगा, इसलिए मैं यहाँ पर इसको बड़ा करके रखता हूँ। Then मैं दूंगा फॉन्ट वेट, तो फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड या फिर W500 भी कर सकते हो आप। मैंने वैसे W500 use करा था तो मैं W500 ही यहाँ पर यूज़ करूँगा। ओके, ये आप ख़त्म होने के बाद में अब आप आ जाइए नीचे, ये कंटेनर है और ये कॉलम है आपका, इस कॉलम के यहाँ पर नीचे है ना, आपको जब फर्स्ट कॉलम था उसके अंदर आ जाइए। कौन से कॉलम के अंदर? इस वाले कॉलम के अंदर, ठीक है। सो इस वाले कॉलम के अंदर आप आ जाइए। इस वाले कॉलम देखो ये कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, अरे भाई मेरे ये कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, यहाँ पर ख़त्म हो रहा है। तो इसके अंदर मैं और चिल्ड्रन ऐड करूँगा। तो इसके अंदर सबसे पहले अब मैं चिल्ड्रन कौन सा ऐड करूँगा, हमारा ऊपर का हेडिंग हो गया। अब इसके बाद में हम ऐड करेंगे एक इमेज, तो image dot network and then आपको देना पड़ेगा यहाँ पर सोर्स। तो आप unsplash.com पे से जाकर वहाँ से कोई सा भी इमेज का URL उठा सकते हैं, बट मेरे यहाँ पर पहले से कि इमेज URL उठाया हुआ है तो मैं वही URL यहाँ पर पोस्ट कर रहा हूँ। सेम URL आपको कोड मैं तो वैसे आपके साथ में शेयर करता ही हूँ, तो उसमें आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप कॉपी कर लेना। ओके, अब इसके बाद में हम इमेज में थोड़ी सी प्रॉपर्टीज़ का इस्तेमाल करना चाहेंगे, तो मैं यहाँ पर प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा फिट, फिक्स्ड फिट में यहाँ पर दूंगा बॉक्स फिट डॉट वैल्यूज नहीं डॉट कवर, ठीक है, box fit dot cover and इसकी मैं हाइट डिफाइन कर दूंगा, हेडर नहीं मेरे भाई, हाइट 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 मतलब ऊंचाई, समझता नहीं है क्या, ऊंचाई हाइट, जी हाँ। तो हम इसकी हाइट कितनी देंगे, हम इसकी हाइट दे देते हैं 230 एंड then इसके बाद में विड्थ, तो विड्थ तो हम देंगे कम्प्लीटली, तो इसके लिए हम इसको करेंगे media query dot of context dot size dot width, ठीक है। ये आपका हो गया, ये आपका इमेज का काम खत्म हो गया। इसके बाद में हम एक बनाएंगे कंटेनर, ये मैंने बनाया कंटेनर। इस कंटेनर के अंदर अब ये हमारा इमेज का पार्ट खत्म हो गया। अब उसके नीचे जो रिलेटेड टू वाले जो टॉपिक्स थे अब हम उसको कवर कर रहे हैं। ओके, सो कंटेनर के नीचे अब मैं यहाँ पर लगाऊंगा पैडिंग। पैडिंग में सबसे पहले मैं दूंगा एज इंसेट्स डॉट ऑल 18 की एंड इसके बाद में मैं इसमें दूंगा चाइल्ड, और सॉरी चाइल्ड में मैं दूंगा यहाँ पर इसको कॉलम, कॉलम में मैं यहाँ पर दूंगा इसको क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट। 2 मिनट क्या लिखा गया, मेन एक्सिस अलाइनमेंट लिखा गया, अरे भाई मेरे मुझे मिटा दें। सो ये इसको मिटा देता हूँ। कॉलम के अंदर सबसे पहले हम चिल्ड्रन देते हैं यार। सो कॉलम के अंदर हम देंगे चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के अंदर हम देंगे रो, रो के अंदर फिर हम देंगे चिल्ड्रन, ठीक है। एंड चिल्ड्रन के अंदर हम देंगे यहाँ पर सबसे पहले एक आइकन, आइकन के अंदर हम देंगे icons dot topic outline, topic underscore outline, ठीक है। तो एक्चुअली मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं आपको एक बार जो मेरा वो इमेज था उससे समझा देता हूँ, वरना आप हो सकता हो कंफ्यूज हो रहे हो थोड़ा सा। सो एक्चुअली मैं क्या कर रहा हूँ कि देखो यहाँ पर मैं थोड़ा पेन when मिलेगा क्या भाई साहब, विंडो 11 साहब आप पेन when की सुविधा देते हैं हमें? Let's see, window 10 में तो आती थी यार, यहाँ पर पेन when की सुविधा जी हाँ है यहाँ पर पेन की सुविधा। सो एक्चुअली मैंने अभी इसे रिसेंटली इंस्टॉल कराया तो इसलिए मुझे इसका इतना अभी कुछ पता नहीं है कि भाई क्या क्या फीचर्स इसमें नए नए डले, क्या क्या नए डले। बट डेवलपर्स के हिसाब से काफ़ी अच्छा है विंडो 11। आप अगर आपका विंडो जो है वो आपका लैपटॉप या फिर आपका जो मशीन है वो कंपेटेबल है विंडो 11 के लिए तो आप अपग्रेड कर मारो, कोई दिक्कत नहीं। चलो तो हम विंडो 11 छोड़ते हुए हम इधर आते हैं। हम क्या कर रहा था कि देखो मैं इतना इतना पार्ट बना रहा हूँ, इतना सा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है मैं इतना का एक कंप्लीट पार्ट बना दूंगा, इसको मैं कॉपी पेस्ट करके और डिफरेंट पार्ट बना दूंगा। तो मैं यहाँ पर कॉलम में इसलिए बनाया क्योंकि यहाँ पर इसमें दो चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ पर दो चीज़ें हैं जो कि नीचे जा रही है, related to and India GK, और ये आपको दिख रहा है। एंड रिलेटेड टू मैं फिर मैंने रो क्यों लगाई, तो क्योंकि मैं रिलेटेड टू में यहाँ पर आगे एक आइकन लगा दूंगा, ठीक है, उससे थोड़ा सा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर एक आइकन लगा हुआ रहेगा और यहाँ पर एक इमेज रहेगी। तो आपको दिख रहा है कि कुछ इस तरीके से विजेट्स का ढेर बन रहा है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर रो का यूज़ करा। तो कॉलम के अंदर एक रो एंड उसके नीचे आपको जो नीचे टेक्स्ट है सिंपल वो। सो इसलिए जो है वो मैं यहाँ पर रो और कॉलम के अंदर रो का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ओके, उम्मीद है अब आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर लिखा टॉपिक आउटलाइन। टॉपिक आउटलाइन लिखने के बाद में मैं इसमें लगाऊंगा एक साइज्ड बॉक्स, ताकि जो आपका आइकन और जो आपका टेक्स्ट है उसके बीच में थोड़ी सी गैपिंग हो सके, जिसके अंदर मैं विड्थ दूंगा 6 की। इसके बाद मैं दूंगा मैं टेक्स्ट एंड इस टेक्स्ट के अंदर मैं लिखूंगा related to. Okay, related to. इसके हम थोड़ा स्टाइल दे देते हैं। स्टाइल में मैं दूंगा टेक्स्ट स्टाइल एंड इसके बाद में मैं टेक्स्ट स्टाइल के अंदर डिफरेंट चीज़ें दूंगा, जैसे कि हमारा हो गया फॉन्ट साइज। फॉन्ट साइज कितना दें हम, 20 का दे देते हैं। फॉन्ट वेट कितना दें हम, फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड कर दो, ठीक है। तो ये आपका काम हो गया। अब इसके नीचे आप अपने रो से बाहर आ जाइए एंड जो आपका कॉलम था उस कॉलम में अब आप चीज़ें लेना स्टार्ट करिए। उस कॉलम में अब आप टेक्स्ट एक बना दीजिए।
एंड ये मैंने बना दिया टेक्स्ट। एंड इसके अंदर आप डिफरेंट डिफरेंट अभी के लिए कैटेगरी लिख दीजिए, जैसे कि साइंस, ठीक है, एंड इसके बाद में स्पेस, एंड इसके बाद में एस्ट्रोनॉमी, एंड इसके बाद में रॉकेट, एंड इसके बाद में इसरो, ठीक है। इससे रिलेटेड आपकी जो है वो क्विज़ है। ओके, ये आपका क्विज़ हो गया। इसका थोड़ा सा आप स्टाइल विस्टाइल देना चाहे तो दे सकते हैं। Style, text style, text style and font size 17 का दे दीजिए, ठीक है, आपका काम हो जाएगा। ये इतना काम आपका अब हो गया। अब बस आपको आपका इतना काम हो गया तो अब आपको ज़्यादा जो है वो कुछ करना नहीं है। बस अब आप इसी को कॉपी पेस्ट करके और बाकी के जो दो अब आपके और बचे हैं जैसे कि ड्यूरेशन और अबाउट क्विज, वो आप यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं। एक बार अब हम रन करके देख लेते हैं कि आखिर हमारा फाइनल आउटपुट यहाँ पर क्या आ रहा है। तो मैं main.dart में जाऊँगा एंड main.dart में जाने के बाद मैं नीचे आ जाऊँगा और होम की जगह मैं यहाँ पर इसको लॉगिन की जगह मैं यहाँ पर इसको क्विज इंट्रो कर दूँगा। सो एक्चुअली मैं यहाँ पर एक नया एमुलेटर बनाया, इसके कारण मेरा यहाँ पर साइन इन नहीं है और करंटली मैं इंटरनेट से भी कनेक्टेड नहीं हूँ, इसलिए जो है वो मैं यहाँ पर इसमें लॉगिन नहीं हो रहा हूँ। ओके, और मैं यहाँ पर जाता हूँ मेरे टर्मिनल में एक की बारी, ये मैं यहाँ पर गया और मैं आर दबा के इसको कर दिया हॉट रीलोड। एंड एक्चुअली मुझे हॉट रिस्टार्ट करना चाहिए, बस देखते हैं हॉट रीलोड से भी हमारा काम हो गया। ओके, सो देखो इमेज नहीं आ रही है, बाकी हमारा क्विज नेम लिखा हुआ आ गया है, हमारा इमेज यहाँ पर आ जाएगा एंड रिलेटेड टू डेम का फलाना ये भी हमारा लिखा हुआ आ गया है। बढ़िया। अब इसके बाद में हम जाते हैं हमारे क्विज इंट्रो में, अगेन क्विज इंट्रो, एंड यहाँ पर जाने के बाद मैं अब आपको रिलेटेड टू से लेकर, तो आप चाहे तो इसका एक अलग से विजिट भी बना दो, बट वो बनाना मतलब बनाना हो तो बना दो यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, वो भी और अच्छी चीज़ रहेगी। बट मैं इसकी कोई कॉपी पेस्ट यहीं से कर दूंगा क्योंकि इतना बड़ा कोई चीज़ नहीं है और मैं इसको सिर्फ इसी पेज में यूज़ कर रहा हूँ, दूसरे पेज में यूज़ नहीं करूँगा। सो ये कंटेनर में इसको कॉपी करके पेस्ट, कॉपी करके पेस्ट, ठीक है, मैंने दो बार इसको कॉपी पेस्ट कर दिया। इमेज लोड नहीं हो रही है, इसके कारण वहाँ पर एरर आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेट से कनेक्ट होगा तो इमेज ऑटोमेटिक आ जाएगी। और मैं इसको एक बार यहाँ पर वापस से हॉट रिलोड कर देता हूँ, तो देखो तीन बार रिलेटेड टू रिलेटेड टू लिखा आ गया। अब आपको यहाँ पर टेक्स्ट चेंज करना है, बाकी सब कुछ वैसे के वैसा रहेगा। जैसे कि आपको सबसे पहले चेंज करना है ड्यूरेशन। अब यहाँ पर आप टॉपिक आउटलाइन की जगह आइकन भी चेंज कर दो, टाइम कर दो। सो टाइम से रिलेटेड हमारा यहाँ पर कोई है नहीं, टाइम लाइन नहीं, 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 क्लॉक एक बार हम यहाँ पर सर्च करते हैं, डॉट क्लॉक, इस नाम से अगर कोई आइकन वाइकन होगा, नहीं जी नहीं जी नहीं, कीबोर्ड कैप्स लॉक, क्लॉक से रिलेटेड भी नहीं यार, मतलब कि फिर यहाँ पर कौन सा लगेगा, डॉट टाइम ही देख लेते हैं यार एक और बार, टाइम में ही हमें अगर कुछ मिल जाए तो। वो घड़ी वाला मुझे गोल वाला मैं ढूंढ रहा था, हाँ ये वाला बिल्कुल। सो ये टाइमर नाम है उस आइकन का, तो टाइमर का मैंने यहाँ पर लगा दिया। ड्यूरेशन यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। एंड साइंस स्पेस ढिमका फलाना की जगह हम यहाँ पर क्या लिख देंगे चेंज करके 10 मिनट, 10 मिनट्स, ओके डेमो लिख रहा हूँ मैं। एंड इसके बाद में आपका रिलेटेड टू, एक और रिलेटेड टू सबसे नीचे वाला, उसमें आप लिख सकते हैं about quiz. And about quiz में आप यहाँ पर ऑब्वियसली बात है डमी टेक्स्ट डाल सकते हैं कुछ भी। सो हम डमी टेक्स्ट यहाँ पर डाल देते हैं, लॉरम इप्सम वो वाला टेक्स्ट डाल सकते हैं आप यहाँ पर आसानी से। बट मैं यहाँ पर अभी कुछ भी डमी टेक्स्ट ढिमका फलाना ढिमका फलाना एकदम बड़ा थोड़ा सा, ताकि जो है वो ये 4-5 लाइन में शिफ्ट होम दबाऊंगा, कॉपी करूँगा, control V control V control V control V control V control V, oh sorry, and control V, नहीं बस बस हो गया इतना, ठीक है, काफ़ी बड़ा टेक्स्ट है। और एक बार मैं इसको हॉट रिलोड करके चेक कर लेता हूँ। तो देखो इतना बड़ा टेक्स्ट हुआ है, बट ये टेक्स्ट जो है वो आपका ओवरफ्लो कर जाएगा अगर यहाँ पर इमेज आ गई तो, है ना। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हम हमारा जो कंटेनर है उसको हमें सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू में मर्ज करना, मतलब कि उसका चाइल्ड बना देना पड़ेगा ताकि हमारा जो है वो ये स्क्रॉलेबल बन जाए। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा कंटेनर में एंड बल्ब के आइकन पर क्लिक करूँगा, ओके बल्ब के आइकन पर क्लिक करूँगा, रैप विद विजेट, और यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू का। ओके, ये आपका काम हो गया। अब कंट्रोल are दबा दीजिए आप, और ये अब आपका स्क्रॉलेबल बन जाएगा, ठीक है, स्क्रॉलेबल हो गया, वरना ये ओवरफ्लो कर जाता ना, बस इसलिए। ओके, ये काम हो गया। अब हमें यहाँ पर एक स्टार्ट क्विज वाला बटन डालना है, ठीक है। स्टार्ट क्विज वाला जो बटन है हमारे ऐप में नीचे जो साइड में लगा हुआ है वो हमें बटन बनाना है। सो वो बनाना यहाँ पर है काफ़ी आसान, क्योंकि आप काम कर रहे हैं फ्लटर के साथ में, तो फ्लटर आपको फंक्शनलिटी देता है वो वाला बटन बनाने की काफ़ी आसानी से। इसके लिए आपको यूज़ करना है, यहाँ पर ऊपर आ जाना है इसके फोल्ड में, नीचे वाली लाइन में आओ, यहाँ पर लिखो floating action button. Floating action button में आप अपना बटन दो, तो मैं यहाँ पर देता हूँ एलिवेटेड बटन। एलिवेटेड बटन में आप जो है वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देख सकते हैं, जैसे कि एलिवेटेड बटन जो है वो यहाँ पर लेता है चाइल्ड, स्टाइल नहीं मेरे भाई, चाइल्ड। एंड चाइल्ड में आप यहाँ पर कुछ भी चाइल्ड कुछ भी विजिट यहाँ पर पास करा सकते हो। इसके मैं यहाँ पर पास करा रहा हूँ टेक्स्ट और इसका नाम मैं रख रहा हूँ स्टार्ट क्विज, थोड़ा सा दिख जाए मुझे स्टार्ट क्विज, ठीक है। एंड ये आगे का ऑन प्रेस की प्रॉपर्टी, तो यहाँ पर मैंने लगा दिया ऑन प्रेस्ड। ऑन प्रेस पर अभी होना ना चाहिए कुछ भी नहीं।
यह आपका हो गया। आप इसको थोड़ा सा टेक्स्ट स्टाइल भी दे सकते हो अपने स्टार्ट क्विज वाले को अगर आपको देना हो तो। आप यहाँ पर चाहे तो कंटेनर भी लगा सकते हो, आइकन के साथ में कंटेनर लगा सकते हो, रो लगा दो, पूरा का पूरा उसमें पेज लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है यार, वो सब कुछ ले लेगा, चाइल्ड दे रहा है उसमें। इसलिए मैं यहाँ पर एलिवेटेड बटन का यूज़ करा ताकि आप आइकन वाइकन अगर आपका मर्जी हो, अगर आपको डालना हो तो आप वहाँ पर लगा सकते हो, बट मैं नहीं डाल रहा हूँ, आपको मर्जी हो तो आप डाल दो। और स्टाइल में मुझे टेक्स्ट स्टाइल देना चाहिए ना कि text. So text style and text style में हम यहाँ पर देंगे फॉन्ट साइज हम देंगे 20 का, ठीक है। ये देखो फॉन्ट साइज मैंने यहाँ पर दे दिया 20 का। ये देने के बाद मैं अब आपको यहाँ पर एकमात्र काम और करना है, आपकी जो फ्लोटिंग एक्शन बटन है बाय डिफ़ॉल्ट ये आपके राइट बॉटम में जो है वो लगा हुआ रहता है, राइट बॉटम कोने में, ठीक है, एकदम राइट के कोने में नीचे वहाँ पर लगा हुआ रहता है। आपको उसको चेंज करके सेंटर में कर देना है ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे वो। अगर आपको साइड में रखना है कोई दिक्कत नहीं, रहने दो उसको वैसे ही, बट अगर आपको थोड़ा सा उसको सेंटर में करना है तो मैं बताता हूँ लोकेशन चेंज करना है तो किस तरीके से कर सकते हैं। आपको यहाँ पर यूज़ करना है फ्लोटिंग एक्शन बटन लोकेशन। यहाँ पर आप लोकेशन डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको यूज़ करना पड़ेगा floating action button location dot and then आप यहाँ पर काफ़ी सारी आपको यहाँ पर चीज़ें मिलती है, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Center docked, center float, center top and docked and float. आप सभी को ट्राई करके देखो किधर क्या आपकी होती है, बट यहाँ पर हमारे ऐप के लिए आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है सेंटर फ्लोट। सेंटर फ्लोट मतलब नीचे तैरता रहे, <laughs> सिंपल है भाई। सेंटर मतलब बीच में तैरता रहे, ये इसका मतलब होता है centre float. So centre float लगाने के बाद में आपका काम जो है वो यहाँ पर हो जाएगा। सो एक बारी अब हम वापस हमारे ऐप को हॉट रिस्टार्ट करके देखते हैं या फिर हॉट रिलोड करके देखते हैं। हॉट रिलोड कराया मैं और ये मुझे बोल रहा है कि कुछ प्रॉब्लम है, .html किसने यहाँ पर इसको इंपोर्ट करा दिया। तो हम .html को बैक कर देते हैं, एक बार इसको कम्प्लीटली हॉट रीस्टार्ट मार देते हैं एंड देखते हैं कि किस तरीके से हमारे यहाँ पर चीज़ें आ रही है। हॉट रिस्टार्ट हो चुका है एंड क्विज नेम अब लिखा हुआ आ जाएगा, सब कुछ नया, और हमारा एलिवेटेड बटन भी आएगा। देखो आपको दिख रहा है स्टार्ट क्विज का, और ये बटन आप देखो हमने इस तरीके से हमारा कंप्लीट डिज़ाइन करा हुआ है कि अबाउट क्विज में हमारा इसको ओवरलैप नहीं कर रहा, मतलब स्टार्ट क्विज हमारा अबाउट क्विज को ओवरलैप नहीं कर रहा है, बटन उसके नीचे आ रहा है, थोड़ी सी स्पेस हमने दे रखी थी पैडिंग की वजह से। ड्यूरेशन 10 मिनट्स, यहाँ पर लफड़ा लग रहा है, देखो 10 मिनट्स यहाँ पर लिखा हुआ गया, इस लफड़े को हमें सुधारना पड़ेगा। तो मे बी कुछ लाइन वाइन डिलीट हो गई है गलती से मुझसे, सो उसको मैं फिक्स कर देता हूँ। And row column children, column के बाद कंटेनर, ये कंटेनर शायद गलत आ गया है, कंटेनर आना चाहिए या नहीं। Child children about 10 minutes, हाँ, इसमें वैसे कोई बड़ा इशू नहीं है। काम करता हूँ मैं इसको डिलीट करता हूँ यहाँ से, ठीक है। जितनी देर में मैं इसको सही करूँगा उतनी देर में तो मैं नया कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर लगा दूँगा। सो मैं सिंपल ऊपर वाली लाइन को अगेन कॉपी करता हूँ कंटेनर से। सो ये रहा मेरा कंटेनर, इसको मैं कराया और तेरी और तेरी और तेरी। आज का माउस नहीं है मेरे पास में और मैं अपने माउस पैड से काम चला रहा हूँ, तो माउस पैड में थोड़ा सा स्क्रॉलिंग करने में प्रॉब्लम होती है सिलेक्ट के साथ में। और अब मैं इसको करता हूँ हॉट रिलोड, रिलेटेड टू निकाला गया, बिल्कुल बढ़िया। यहाँ पर आपको डालना है ड्यूरेशन, ड्यूरेशन के बाद में आपको यहाँ पर डालना है टाइमिंग। यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ 10 मिनट्स, 10 मिनट्स करते एक बार इसको हम हॉट रिलोड, फिर से 10 मिनट्स इस तरीके से लिखा हुआ आ गया। कुछ ना कुछ तो यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है एंड कुछ ना कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है। हम एक काम करते हैं, यहाँ पर टेक्स्ट अलाइन की प्रॉपर्टी दे देते हैं, text align and text align dot left, left में इसको अलाइन कर देते हैं। अब एक बार इसको हॉट रिलोड करके देखते हैं। हॉट रिलोड हॉट रीस्टार्ट करने से हो सकता कुछ हो, मे बी ये दिक्कत है कुछ यहाँ पर, कुछ ना कुछ तो दिक्कत है। लाइन अगर छोटा वो रह रहा है तो ये कम्प्लीटली सेंटर में नहीं आ रहा है। सो हम एक और काम कर सकते हैं कि इसका जो रो है, I think मैं यहाँ पर रो में या फिर एक कॉलम में कुछ एक प्रॉपर्टी देना भूल गया शायद। यहाँ पर जो इसका क्रॉस अलाइनमेंट आएगा वो सेंटर आएगा, cross alignment dot start, center start मतलब। और इसको एक बार मैं हॉट रिलोड करा के देखता हूँ। जी हाँ, दिक्कत यही है, तभी ये सब सेंटर में जा रहे थे। तो ये लाइन हम लगाना भूल गए, अच्छा हुआ हमारे 10 मिनट्स ने दिक्कत दिया। सो हमें ये चीज़ दिख गई। सो हमें इस लाइन को जो है वो हमें हर कॉलम के अंदर पेस्ट करना है। ओके, हर कॉलम के अंदर पेस्ट करना है, तभी सारा चीज़ें जो है वो अलग से मतलब कि डिफरेंट आ रहा था। जब मैंने बनाया था तब थोड़ा सा डिफरेंट था और अभी आ रहा था वो थोड़ा डिफरेंट है। मैं तभी सोचा कि भाई आखिर चेंज क्या हुआ, तो ये दिक्कत हो रहा था। तो मैं इसको एक बार हॉट रिलोड कर देता हूँ और अब देखो आपके एकदम सब कुछ सही है, बस इमेज लोड नहीं हो रहा है यार, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बैक का बटन भी नहीं आ रहा है क्योंकि बैक का बटन अभी हम डायरेक्टली मेन डॉट डार्ट से इसमें उड़ी मार रहे हैं। अगर हम किसी दूसरे होम पेज से उड़ी मारेंगे तो यहाँ पर बैक का बटन आ जाएगा। बात रही कि क्या हम बार बार हर एक उसका ये अलग अलग पेज बनाएंगे? नहीं बे, हम क्या बुद्ध थोड़ी ना है। हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पर इसके क्लास में पास करा देंगे और जब भी कोई किसी विजेट पर क्लिक करेगा तो उसमें इसकी सब वैल्यूज़ को वहीं से हम इनिशियलाइज करा देंगे और वो यहीं पर आकर पेस्ट हो जाएगी, है ना। तो अभी मैं वो चीज़ नहीं कर रहा हूँ ताकि कभी मुझे आपको वापस से क्विज का ये वाला पेज वापस से दिखाना पड़े तो मैं दिखा दूँ डायरेक्टली। अगर मैं वैसा करूँगा तो फिर मुझे बार बार इसको ओपन करने के लिए वो सारे पैरामीटर डालने पड़ेंगे और वो काफ़ी लफड़ वाला काम है। इसलिए जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तब हम यहाँ पर उसको ऐसे मतलब स्टार्ट यहाँ पर करवा देंगे, उसके हम यहाँ पर पास करवा देंगे।
इनिशियली हम उसको पास करवा देंगे और then इसके बाद में हम उसको यहाँ पर पेश करवा देंगे। ओके, सो उम्मीद है आपको जो अभी मैंने कोड समझाया ये कंप्लीटली समझ में आया होगा और उम्मीद है आपने भी अपना पेज कंप्लीट कर लिया होगा। डेली बने रहेगा अब हमारे साथ में, क्योंकि जो मैंने आपको कम्युनिटी टैब में एक पूल मैंने क्रिएट करा था, और हाँ मैं ये बताना बात भूल गया कि हमारा कम्युनिटी टैब ओपन हो चुका है। बधाई हो यार आप लोगों का, हम फ्रिक्वेंटली और बातें कर सकते हैं और इंटरेक्ट कर सकते हैं एक दूसरे से। सो जो कम्युनिटी टैब में मैंने जब जिस दिन मेरा ओपन हुआ उस दिन काफ़ी खुश हुआ था मैं, तो मैंने उसी दिन 3-4 पोस्ट कर दिया था। तो उसी में मैंने एक पूल डाला था और उस पूल में मैंने पूछा था कि मुझे कितनी फ्रिक्वेंसी, मतलब एक हफ्ते में कितनी फ्रिक्वेंसी, कितनी बार वीडियो अपलोड करना चाहिए, एक हफ्ते में 5, एक हफ्ते में 6 या एक हफ्ते में 7। तो 63% ऑफ you ने बोला कि भाई आप हम आपको 5 करनी चाहिए एक हफ्ते में, और 38% ने बोला 7 करनी चाहिए। इनिशियली तो जो है वो आप लोगों ने बोला था कि 7 करना चाहिए इनिशियली जब मैंने इसको पोस्ट करा था, बट जैसे जैसे वोट्स बढ़ते गए 5 वाला जीतता गया। तो आपके कहने पर मैं हफ्ते के 5 वीडियो लाऊंगा, मतलब शुक्रवार और जैसे कि हमारा पिछले चल रहा था थर्सडे एंड फ्राइडे को छुट्टी, बाकी दिन हमारा वीडियोस। तो इसी तरीके से आएंगे। थर्सडे और फ्राइडे को वीडियो अपलोड नहीं होंगे। बाकी आपका जैसे कि आज तो ट्यूसडे है, तो कल तो वीडियो आएगा, बाकी परसों और तरसों मतलब थर्सडे और फ्राइडे को वीडियो नहीं आएगा, बाकी आपका रोज़ डेली वीडियो आएगा। ओके, और अब हम बैक टू ट्रैक आ चुके हैं, तो आप भी बैक टू ट्रैक आ जाइए, अपने औजारों को साफ़ कर लीजिए, मतलब अपने लैपटॉप को साफ़ कर लीजिए, और अगर उसमें धूल लग गई हो तो ऐसा लगती नहीं है क्योंकि लैपटॉप पर हम फ्लटर डेवलपमेंट के अलावा भी काफ़ी सारे काम करते हैं। ओके, सो आप रेडी रहिए यार, अब हम रेडी हैं। और कम्युनिटी टैब एक बार आप जाकर चेक करो, वहाँ पर मैंने काफ़ी सारी चीज़ अपलोड करी है, थोड़ा लाइक वाइक करते हैं वहाँ पर, अच्छा लगता है देखने में। ओके, सो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतने, और टेंशन मत लेना, सारा कोड आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करने को। ये पूरे पेज का कोड आपको एकदम 10 क्वालिटी में डाउनलोड करने को मिल जाएगा, ठीक है, 1080 पिक्सल में, है ना। <laughs> तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।